Hello everyone, this is Vinod Kumar Verma and you are welcome to Madhuban B K English classes. Today in this video we are going to explain a story of class 10 which I have taken from the book First Flight and the name of the story is A Letter to God. तो चलिए आज के इस वीडियो में हम A letter to God जो Class 10 का ये स्टोरी फर्स्ट फ्लाइट का उसे एक्सप्लेन करने जा रहे हैं, word by word, sentence by sentence. इसका हिंदी में आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और ये देखते हैं क्या है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। तो चलिए देखते हैं, एक्सप्लेन करते हैं, आप समझिए इसे। A letter to God ये लिखा गया है G L Fuentes के द्वारा। ओके, देखिए सबसे पहले हम लोग बिफोर you read यानी कि पढ़ने से पहले इसमें थोड़ा सा कुछ जान लीजिए क्या कहता है ये story. They say faith can move mountains. वे कहते हैं कि विश्वास जो है पहाड़ों को भी हिला सकता है। Okay, yes, but what should we put our faith in. लेकिन हम अपना विश्वास आखिर किस चीज में करें, किस चीज में भरोसा करें। This is the question this story delicately poses. यही जो सवाल है इस स्टोरी में, हमें इस कहानी में कुशलतापूर्वक पोजेस करके रखता है, यानी उसे हमें पता करना है। यही तो सवाल है जो हमें इस कहानी के जरिए मिलेगा इसका आंसर, जवाब। तो चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। कहता है Lencho is a farmer who writes a letter to God when his crops are ruined. देखिए लेंचो जो है एक किसान है, ठीक है, who writes a letter, जो कि एक पत्र लिखता है किसे, भगवान को, when his crops are ruined, जब उसके फसल जो है बर्बाद हो जाते हैं, है ना। तो वो क्या करता है, भगवान को एक पत्र लिखता है, asking for a hundred pesos, hundred pesos मांगते हुए। Does Lencho's letter reach God, क्या लेंचो का पत्र भगवान के पास पहुंचता है? ये देखिए, does God send him the money, क्या भगवान उसे पैसा भेजते हैं, मनी भेजते हैं? Think what your answers to these questions would be. आप सोचिए कि इन सारे सवालों का आपका जवाब क्या होगा, है ना। And guess how the story continues, और अनुमान लगाइए कि कस, ये जो स्टोरी है कैसे जारी रह सकता है, ठीक है। Before you begin to read it, मतलब पढ़ने से पहले आप सोचिए कि क्या हो सकता है, स्टोरी कैसा होगा। तो चलिए हम स्टोरी पढ़ते हैं और समझते हैं, एक्सप्लेन करते हैं इसे। देखिए क्या कहता है। The house, the only one in the entire valley, sat on the crest of a low hill. कहता है जो हाउस था यानी घर, the only one, एक सिर्फ एक लौता घर था, एक घर था पूरा समुचित घाटी में, और वो एक छोटी सी पहाड़ी की चोटी पर स्थित था, ठीक है। Sat on the crest, crest means क्या होता है, चोटी। ओके, तो ये चीज याद रखिएगा। इंटायर मीन्स समूचा, वैली मीन्स घाटी। तो from this height one could see the river and the field of ripe corn dotted with the flowers that always promised a good harvest. देखिए क्या कहा, समझिए। फ्रॉम दिस हाइट यानी कि इस ऊंचाई से, वन कुड सी, कोई भी देख सकता है, the, the river and the field of ripe corn, यानी कि नदी और पके हुए जो कॉर्न है, ठीक है, उनके खेत, डॉटेड विद द फ्लावर्स, जो कि पूरा फूलों से लदा हुआ है, ठीक है, that always promised a good harvest, जो कि हमेशा एक अच्छी फसल की आशा दिलाता है। दैट मीन्स वो वादा करता है, यहाँ तो वादा नहीं, मीन्स आशा दिलाता है कि ये यानी कि फूलों को देख के कोई भी महसूस कर सकता है, कल्पना कर सकता है कि इस वर्ष जो है फसल अच्छी होगी, ऐसा अनुमान लग रहा है ना। तो the only thing the earth needed, पृथ्वी को सिर्फ एक चीज की जरूरत थी, वाज अ डाउनपोर और एटलीस्ट अ शावर, यानी कि एक हल्का सा बौछार बोल सकते हैं या मूसलाधार बारिश कह दें, एक बार हल्का सा, बस उतना होने से क्या होता कि उसका फसल अच्छी तरह से हो जाता, इस तरह से वो कल्पना। Throughout the morning Lencho, who knew his fields intimately, had done nothing else but see the sky towards the north east. समझिएगा क्या कहा, देखिए थ्रू आउट द मॉर्निंग यानी कि पूरा सुबह, थ्रू आउट यानी सारा समूचा मॉर्निंग तक बोले सुबह, Lencho who knew his fields intimately, जो कि अपनी खेतों को भली भांति जानता था, had done nothing but see the sky towards the north east, यानी उसने कुछ भी नहीं किया था, सिर्फ वो क्या किया, नॉर्थ ईस्ट के बादलों की ओर देखता रहा, ऊपर आकाश में देखता, उसे पानी चाहिए था, इसलिए वो कल्पना कर रहा था कि मतलब कब बादल आएगा, बारिश होगी, इस तरह से सोच रहा था। देखते हैं आगे। तभी अचानक से वो कहता है, now we are really going to get some water. Okay, उसने कहा, उमन यानी कि उसने अपने पत्नी से कहा कि अब हम सचमुच कुछ पानी प्राप्त करने जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि उसको लगा, जब बादलों को देखा ना तो उसे लगा कि बारिश हो सकती, काले बादल दिखाई देने लगे आसमान में, तो एनीवन कैन गेस, कोई भी अनुमान लगा सकता है कि बारिश हो सकती है काले बादल को देख के, है ना। तो ऐसा ही किया उसने। The woman who was preparing supper, woman जो कि प्रिपेयर कर रही थी सपर, सपर मीन्स क्या होता है, रात का भोजन। देखिए सपर मीन्स होता है dinner, you can also call it dinner, है ना, भोजन होता है रात का भोजन। तो वो तैयार कर रही थी रात का भोजन। रिप्लाइड, उसने जवाब दिया, यस गॉड विलिंग, हाँ अगर भगवान की इच्छा हुई तो हो सकती है, बारिश हो सकती है, उसने जवाब दिया। The older boys were working in the field, जो बड़े बच्चे थे, बड़े लड़के थे, वो खेतों में काम कर रहे थे। While the smaller ones were playing near the house until the woman called them all come for dinner. और छोटे बच्चे थे वो क्या कर रहे थे, घर के पास में ही बगल में वे लोग खेल रहे थे, घर के पास में ही। Until the woman called to them all come for dinner, और वो लोग तब तक खेलते रहते हैं जब तक उन्हें उनको बुलाते नहीं है, यानी उनकी माँ। It was during the meal that, कहता है It was during the meal that, यानी कि भोजन का टाइम था जिस समय खा रहे थे, just as Lencho had predicted, तभी उसी ने, लेंचो ने क्या किया, प्रेडिक्ट किया। प्रेडिक्टेड मीन्स भविष्यवाणी। Big drops of rain began to fall, तो क्या हुआ, वर्षा की बड़ी बड़ी बूंदें जो है वो गिरने लगी। Okay, in the north east huge mountains of clouds could be seen approaching. क्या कहता है, इन द नॉर्थ ईस्ट यानी कि उत्तर पूरब की ओर जो है बड़े बड़े बादल जो है, वर्षा वाले बादल दिखाई दे रहे थे। अप्रोचिंग आते हुए, निकट आते हुए। अप्रोचिंग मीन्स क्या होता है, निकट आते हुए, निकट पहुंचना। अप्रोच मीन्स पहुंचना होता है, ठीक है। तो आप इन सब वर्ड्स को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, ये कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, इन्हें याद रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। कहता है the air was fresh and sweet, हवा जो था बिल्कुल कैसी थी, एकदम फ्रेश, ताज़ा और मधुर थी, ठीक है। The man went out for no other reason than to have the pleasure of feeling the rain on his body and when he returned he exclaimed these aren't rain drops falling from the sky, they are new coins. देखिए क्या कहा, द, यहाँ से समझिए, the man went out for no other reason, आदमी जो है यानी कि लेंचो के बारे में बता रहे हैं कि वो बाहर गया, कोई कारण नहीं था बाहर जाने का। Then to have the pleasure of feeling the rain, बस वो बाहर क्यों गया, रेन के आनंद को उठाने के लिए, वर्षा का जो अनुभव था ना उसे बस लेना था अपने शरीर में, वो बॉडी में महसूस करना चाह रहा था, इसलिए। एंड when he returned, जब वो वापस आया वर्षा को अनुभव करके यानी अपने शरीर में, तो वो चिल्लाया, बोला, जोर से चिल्ला के बोला, these aren't rain drops, ये वर्षा की बूंदें नहीं हैं, फॉलिंग फ्रॉम द स्काई, जो कि आसमान से गिर रहे हैं, दे आर न्यू कॉइन्स, ये नए सिक्के हैं। The big drops are ten cent pieces and the little ones are fives, जो बड़ी बड़ी बूंदें हैं वो दस सेंट के पीसेस हैं, एंड द लिटिल वंस जो छोटे हैं वो पाँच सेंट के कह सकते हैं, है ना। ये इस तरह से वो, चूँकि वो खुश था, लेंचो जो है बहुत ज़्यादा खुश था बारिश प्राप्त करके, क्योंकि उसको बारिश चाहिए थी फसलों को अच्छी तरह से होने के लिए, और जैसा उसने कनु-, अनुमान लगाया, कल्पना किया, उसी तरह बारिश होने लगी, तो खुश था, बहुत ज़्यादा खुश था उसे देखकर। देखिए अब आगे क्या कहता है, With a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flowers draped, कहता है dropped in a curtain of rain. ये ड्रैप्ड होगा, समझिएगा, है ना, यहाँ जो थोड़ा सा ये ड्रैप्ड। तो क्या कहता है कि विथ अ सेटिस्फाइड एक्सप्रेशन, यानी कि संतुष्ट अभिव्यक्ति से, ही रिगार्डेड द फील्ड, उसने फील्ड को रिगार्ड मतलब सम्मान दिया होता है ना, बोला उसके बारे में, ऑफ राइप कॉर्न, जो पके हुए अनाज थे, with its flower trapped in a curtain of rain, यानी कि पूरा जो है वो क्या था, अ, वर्षा की बूंदों से एकदम, जैसे होता है ना कि चादर उसमें कर्टन पर्दा टाल दिए, उस तरह से लग रहा था। बट सडनली, तभी अचानक से क्या हुआ, but suddenly a strong wind began to blow, तेज हवा जो है बहने लगी, and along with the rain very large hail stones began to fall. फिर क्या हुआ, अचानक से देखिए मौसम में परिवर्तन आया, सडनली जो है अचानक से एक बोलते हैं तेज हवा बहने लगी। Okay, and along with the rain, अरे उसके बाद क्या होता है, वर्षा के साथ, वर्षा की बूंदों के साथ बड़े बड़े ओले जो है गिरने लगे। ये these truly resemble new silver coins. उसके बाद देखिए उसने क्या कहा, उसने कहा ये तो सचमुच जो है सिल्वर के सिक्के के समान लग रहे हैं, मेल खाता है। रिजेंबल मीन्स याद रखिएगा मेल खाना होता है, ठीक है, मिल रहा है सिल्वर चांदी के सिक्के के समान लग रहे हैं। The boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls. उसके बाद जो बच्चे हैं वो क्या करते हैं, एक्सपोजिंग देमसेल्व्स, देखिए एक्सपोज में यहाँ प्रकट करना यानी कि वो लोग बाहर निकलते हैं, ठीक है, कहाँ, रेन में, वर्षा में जाते हैं आनंद लेने के लिए, उसको कलेक्ट करने के लिए। फ्रोजन पर्ल्स मीन्स क्या होगा, जमी हुई मोतियाँ जो होती है उसे, यानी कि यहाँ फिलहाल क्या होगा, जमे हुए बर्फ, उसे सेलेक्ट कलेक्ट करने के लिए जाते हैं, ठीक है। आगे देखिए क्या कहता है, it's really getting bad now. अब जो है वो बोलता है कि ये तो वास्तव में अब खराब हो रहा है, ठीक है। Exclaimed the man, exclaimed the man, यानी आदमी जो है बोलता है, देखिए ये दो बार लिखा गया, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ आप इसको कट कर दीजिएगा, ठीक है, मिसप्रिंट हो गया है। Exclaimed the man, I hope it passes quickly, मैं आशा करता हूँ कि ये शीघ्र पास हो जाएगा। It did not pass quickly, लेकिन ये शीघ्र पास नहीं हुई। फॉर एन आवर, कहता है कि एक घंटे तक, the hail rained on the house, पूरे घर में जो है ओलावृष्टि हुई, ठीक है। द गार्डन, पूरा गार्डन में पूरा बगीचा भर गया। द हिल साइड, पूरा पहाड़ी कंप्लीट। द कॉर्न फील्ड, पूरा जो अनाज का खेत था वहाँ पूरा भरा। ऑन द हॉल वैली, पूरा घाटी समूचा, पूरा एकदम जो है ओलावृष्टि, पूरा हर जगह जहाँ जहाँ देखें वहाँ एकदम ओला ही नजर आ रहा था। द फील्ड वाज वाइट, पूरा खेत जो था एकदम सफ़ेद हो गया था, सफ़ेद लग रहा था, as if covered with salt, ऐसा लग रहा था जैसे मानो नमक से ढक दिया गया हो। Not a leaf remained on the trees, पेड़ पर एक भी पत्ते नहीं बचे। The corn was totally destroyed, अनाज जो था वो कंप्लीटली, पूर्णतः, टोटली मीन्स पूर्णतः कह सकते हैं, टोटली पूर्णतः बर्बाद हो गया था। डिस्ट्रॉय मीन्स बर्बाद होना होता है, ठीक है, तो डिस्ट्रॉयड बर्बाद हो गया था ये पेशी में। The flowers were gone from the plants, flowers यानी फूल जो थे पौधों से गायब हो गए थे, बिल्कुल झड़ गए थे। Lencho soul was filled with sadness, Lencho की आत्मा जो है बिल्कुल उदासी से भर गई। ओके, आगे देखते हैं। When the storm had passed, जब तूफान रुका, ठीक है, he stood in the middle of the field and said to his sons, वो जो है अपने खेतों के बीच में, खेत के बीचों बीच खड़ा हो गया और उसने अपने बेटों से कहा, a plague of locusts would have left more than this. उसने कहा कि अगर एक टिड्डी दल भी आता ना, ये प्लेग ऑफ लोकस्ट का मतलब समझिए टिड्डी दल। टिड्डी क्या होता है, जैसे धान, खास करके धान का जो खेत होता है या धान का जो फसल होता है, उसमें आप देखते होंगे बहुत सारे आपको टिड्डी देखने को मिलते होंगे। वो क्या करते हैं, उसको बर्बाद करते हैं। तो वही कह रहा है कि अगर टिड्डी का दल भी आता ना एक, तो वो भी जो है इससे कुछ ज़्यादा ही छोड़ जाता है ना। The hail has left nothing, लेकिन इस ओले ने तो कुछ भी नहीं छोड़ा, बिल्कुल कंप्लीटली बर्बाद कर दिया था ना, इसलिए ऐसा बोला। This year we will have no corn, कहा कि इस साल हमारे पास अनाज नहीं होंगे। That night was a sorrowful one, ये रात यानी कि वो रात जो थी सबसे ज़्यादा उदासीपूर्ण रात थी, दुख भरा, फुल ऑफ सोरो कह सकते हैं, ठीक है। All our work for nothing, उसने कहा कि हमारा सारा काम जो है बेकार हो गया, व्यर्थ चला गया, हमने जितना भी परिश्रम किया, मेहनत किया, सब बेकार हो गया ऐसा। There is no one who who can help us, देखिए क्या कहता है कि कोई नहीं है जो अब हमारी मदद कर सकता। We will all go hungry this year, इस वर्ष हम सब भूखे रह जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं। But in the hearts of all who lived in the solitary house in the middle of the valley, लेकिन देखिए क्या कहता है, but in the hearts of all यानी सबके हृदय में, who lived जो रहते थे, इन द सॉलिटरी हाउस, एक उस एक अकेला जो घर था एकांत में, उस पहाड़ी में, उस अकेले घर में जितने भी लोग रहते थे उन सबों के हृदय में एक चीज़ थी, समझिएगा, in the middle of the valley यानी कि उस घाटी के बीचों बीच में, there was a single hope, उन सब के बीच यानी उन सब में एक आशा थी, उन सबको एक आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, भगवान से मिलने वाली मदद। Don't be so upset even though this seems like a total loss, कहता है कि डोंट बी अपसेट, उदास मत होइए, निराश मत होइए। अपसेट मीन्स उदास होना, निराश होना होता है, ठीक है। Even though this seems like a total loss, यद्यपि ये पूरा कंप्लीट लॉस लग रहा है, मालूम होता है, जान पड़ता है, ठीक है। Remember no one dies of hunger, लेकिन एक चीज याद रखिए कि कोई भी भूख से नहीं मरता है। That's what they से, यही तो वो कहते हैं, लोग कहते हैं no one dies of hunger, सभी लोग कहते हैं कि भूख से कोई नहीं मरता। वास्तव में ये सच्चाई है कि भूख से कोई नहीं मरता, कोई ना कोई तो किसी आदमी को खिला ही देता है ना। बहुत सारे लोग हैं दुनिया में, सभी लोग एक जैसे नहीं होते हैं, बहुत सारे लोग जो है दयालु होते हैं तो वो जरूर देंगे, इसलिए कहता है ऐसा चीज़, ठीक है। देखिए आगे बढ़ते हैं। ऑल थ्रू द नाइट, कहता है सारी रात, Lencho thought only of his one hope, Lencho जो है एक आशा के बारे में, सिर्फ एक आशा के बारे में वो सोचता रहा, द हेल्प ऑफ गॉड, भगवान की मदद। Whose eyes as he had been instructed, कहता है जिसकी आंखें, ऐसा लगता है जैसे उसे एक निर्देश दे दिया गया हो, इंस्ट्रक्ट मीन्स निर्देश देना होता है, ठीक है, यानी भगवान को। सी एवरीथिंग, यानी क्या करता है, भगवान तो सब कुछ देख सकते हैं ना, भगवान सर्वशक्तिमान है। God is omnipotent, God is omnipresent, God is omniscient. भगवान जो होता है सर्वशक्तिमान होते हैं, सर्वज्ञानी होते हैं, सब कुछ जानते हैं और वो सर्वव्यापी होते हैं, वो हर जगह अवेलेबल है, ऐसा कहा जाता है। ऑमनीपोटेंट मीन्स सर्वशक्तिमान, ऑमनीप्रेजेंट मीन्स सर्वव्यापी जो हर जगह अवेलेबल होता है, और ऑमनीसिएंट मीन्स जो सब कुछ जानता है, हु नोज एवरीथिंग, उसे कहते हैं omniscient. Okay, omnipresent means who is present everywhere, okay, and omnipotent means who is more powerful. तो ये होता है। चलिए आगे देखते हैं। कहता है even what is deep in one's conscience, तो वही बता रहा है कि किसी के अंतरात्मा में क्या है, वंस कंसाइंस मीन्स अंतरात्मा, तो वो भी भगवान देख लेते हैं क्योंकि वो अंतर्यामी होते हैं। Lencho was an ox of a man, देखिए लेंचो जो था एक बैलों की भांति काम करने वाला आदमी था, working like an animal in his fields, वो अपने खेतों में कैसे काम करता था, जानवरों की भांति काम करते थे, बहुत ज़्यादा मेहनत, you can call it he was very hard working, बहुत ज़्यादा परिश्रमी था। But still he knew how to write, लेकिन फिर भी देखिए वो लिखना जानता था, ठीक है। How to जब भी आता है ना सेंटेंस, समझिए how to write, how to read, कैसे पढ़ना है कैसे लिखना है, यानी लिखना जानता है, पढ़ना जानता है, खेलना जानता है, कूदना जानता है, इस तरह के सवाल आते हैं, ठीक है, इस तरह से। चलिए आगे देखते हैं। कहता है the following Sunday at day break, अगले संडे को क्या करता है, एट डे ब्रेक यानी तड़के, सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग जो होता है ना उस तरह, ही began to write a letter, वो एक लेटर लिखना शुरू करता है, ठीक है, उसने एक लेटर शुरू किया लिखना, which he himself would carry to town, जो कि वो खुद टाउन लेके जाएगा, and place in the mail, it was nothing less than a letter to God, ये भगवान को लिखा पत्र से कम नहीं था, दैट मीन्स भगवान को ही लिखा था, उसने लिखा था। देखिए क्या लिखा था, गॉड ही रॉट, उसने लिखा, if you don't help me, अगर आपने मेरी मदद नहीं किया, दैट मीन्स आप अगर मेरी मदद नहीं करते हैं, my family and I will go hungry this year, तो मैं और मेरे परिवार जो है इस साल भूखे रह जाएंगे। I need a hundred pesos, मुझे हंड्रेड पैसोस की ज़रूरत है, in order to sow my field again, मैं अपने खेत को पुनः बोने के लिए, मेरे खेत को पुनः बोने के लिए, and to live until the crop comes, और जब तक फसल नहीं उग जाते हैं तब तक जिंदा रहने के लिए, तब तक मुझे तो खाने पीने की सामान चाहिए ना, तो वो because the hail storm, उसके बाद देखिए आगे यहाँ क्या होगा कि हेल स्टॉर्म ने तो फसल बर्बाद कर दिया, because the hail storm has totally destroyed my crop, यहाँ कह सकते हैं ऐसे। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए क्या कहा, ही रॉट टू गॉड, उसने लिखा to God on the envelope, envelope पर क्या लिखा, लिफाफे के ऊपर उसने टू गॉड लिख दिया पता। पुट द लेटर इनसाइड, उसने लेटर को इनसाइड रख दिया, अंदर में रख दिया इन्वेलप के। स्टिल ट्रबल्ड, अभी भी ट्रबल्ड है, परेशान है। वेंट टू टाउन, वो चला गया town. At the post office, post office में देखिए क्या करता है, he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail box. उसने क्या किया, वहाँ जो है एक टिकट चिपका दिया और उसको डाल दिया, मेल बॉक्स पत्र पेटिका होता है, ठीक है।
वन ऑफ द एम्प्लॉयज़, देखिए एम्प्लॉयज़ में एक कहता है कर्मचारियों में से एक, हु वाज अ पोस्टमैन, जो कि एक पोस्टमैन था, डाकिया, and also helped at the post office, जो कि पोस्ट ऑफिस में भी मदद करता था, वेंट टू हिज बॉस, वो अपने बॉस के पास गया, लाफिंग हार्टिली, पूरा जोर से हंसते हुए एकदम, and showed him the letter to God, उसने भगवान को लिखा पत्र दिखाया। नेवर इन हिज करियर, कहता है never in his career as a postman had he known that address, अपने उस पोस्टमैन के करियर में ऐसा पता वाला। The postmaster a fat amiable fellow, देखिए पोस्टमास्टर एक एमिएबल फेलो था जो कि सद्भावना वाला, एमिएबल मीन्स बोल सकते हैं मैत्रीपूर्ण, सद्भाव वाला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। ऑल्सो ब्रॉक कहता है, ऑल्सो ब्रॉक आउट लाफिंग, वो भी हंसा, but almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk commented, what faith. देखिए क्या कहा, जब पोस्टमैन ने लेटर को पोस्टमास्टर को दिया ले जाके, तो उसने जब देखा तो वो भी बहुत जोर से हंसा, ठीक है। बट ऑलमोस्ट इमीडिएटली, लेकिन शीघ्र, ही टर्न सीरियस, वो गंभीर हो गया, and tapping the letter on his desk, अपने डेस्क पर लेटर को पटकते हुए कमेंटेड, उसने कमेंट किया, टिप्पणी किया, व्हाट फैथ, क्या विश्वास है। I wish I had the faith of the man who wrote this letter, काश मेरा उस आदमी पर भरोसा होता जिसने इस पत्र को लिखा। That means लेंचो के बारे में बता रहा है कि मेरा उस पर होता, कितना विश्वास वाला आदमी। Starting up a correspondence with God, भगवान से पत्राचार शुरू कर दिया। कॉरेस्पॉन्डेंस मीन्स याद रखिएगा पत्राचार, ओके। आगे बढ़ते हैं, देखिए क्या कहता है, so in order not to shake the writer's faith in God, यानी कि कहता है so in order not to shake the writer's faith, यानी राइटर का फैथ यानी लेंचो का फैथ जो है भगवान पर से बोलते हैं ना हटे ना, ठीक है ना, नहीं हटे ना। The postmaster came up, postmaster came up with an idea, postmaster को एक विचार आया, क्या, आंसर द लेटर, यानी कि लेटर का जवाब दिया जाए। But when he opened it, जब उसने खोला, पत्र को खोला, इन्वेलप खोला, फाड़ा, देखा, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill, ink and paper. जब उसने खोला तो क्या देखा कि उसे एकदम उसमें एविडेंट था, स्पष्ट था कि he needed something more than goodwill, यानी उसको सद्भावना नहीं चाहिए था, इंक पेपर नहीं चाहिए था, उसको कुछ और चाहिए था, वो परेशानी में था, हेल्प चाहिए था, उसे मनी चाहिए था। But he stuck to his resolution, लेकिन वो अपने रिसोल्यूशन पर अडिग रहा, दृढ़ संकल्पित हो गया कि मुझे हेल्प करना है मीन्स करना है, ठीक है। He asked for money from his employees, अपने एम्प्लॉयज से उसने पैसा मांगा, आस्क्ड फॉर मीन्स मांगना, ठीक है।
He himself gave part of his salary, उसने खुद अपने सैलरी का भी पैसा दिया। And several friends of his were obliged to give something for an act of charity, उसके बाद उसके बहुत सारे फ्रेंड ने भी उसे दान दिया एक अच्छे नेक काम के लिए, क्योंकि वो अच्छा काम कर रहा था, किसी गरीब आदमी की मदद कर रहा था जो परेशानी में था, डिस्ट्रेस में था, इसलिए सबों ने बहुत अच्छी तरह से मदद किया। बट देखिए क्या कहता है, it was impossible for him to gather together the hundred pesos, लेकिन फिर भी उसके लिए हंड्रेड पेसोस एक साथ जमा करना असंभव था। So he was able to send the farmer only a little more than half, लेकिन फिर ने उसने क्या किया, बस थोड़ा आधा से थोड़ा सा ज़्यादा जो है उसको भेज सका, उतना ही एबल हुआ, योग्य हुआ। He put the money in an envelope, उसको इन्वेलप लिया, देखिए क्या कहता है, he put the money in an envelope, envelope लिफाफे के अंदर डाल दिया, एड्रेस टू लेंचो, उसने लिख दिया लेंचो, है ना, to Lencho, and with it, और उसके साथ एक लेटर भी डाल दिया, a letter containing only a single word as a signature God, और उसमें बस सिंगल सिग्नेचर था गॉड, यानी कि उसको लगे कि ये भगवान की ओर से ही पैसा आया, इसलिए उसने क्या किया, लिख दिया गॉड। ठीक, देखिए The following Sunday, Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him. अगले संडे को थोड़ा सा जल्दी आ गया, जैसे सामान्यतः प्राय आ-, आता था ना, उस हिसाब से वो थोड़ा सा जल्दी आ गया ये पूछने के लिए क्या मेरे लिए कोई पत्र आया है क्या। It was the postman himself, postman खुद था, who handed the letter to him, उसको जाके पत्र मतलब जो था उसका, है ना, दे दिया, थमा दिया लेटर। वाइल द पोस्टमास्टर, जो कि पोस्टमास्टर बोल रहा है, जबकि पोस्टमास्टर है ना, एक्सपीरियंसिंग द, वो अनुभव कर रहा था, the contentment of a man who has performed a good deed looked on from his office, वो अपने ऑफिस से ही देख रहा था, संतुष्टि देख रहा था उसका, जो कि बहुत अच्छा काम किया था, एक अच्छा डीड परफॉर्म किया था उसने, है ना, एक गरीब आदमी की डिस्ट्रेस में जो था परेशानी में उसकी मदद किया था उसने। Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money, पैसा देखकर जरा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया। सच वाज हिज कॉन्फिडेंस, क्योंकि उसका वैसा भरोसा था, उसे पक्का पता था ना कि God would surely help me, उसे ऐसा लगता था भगवान जो है मुझे जरूर मदद करेंगे, इसलिए उसने जरा सा भी आश्चर्य नहीं दिखाया। ठीक है, but he became angry when he counted the money, लेकिन जब उसने पैसा गिना तो बहुत ज़्यादा वो क्रोधित हो गया। क्यों पता है? God could not have made a mistake, भगवान गलती नहीं कर सकते। Nor could he have denied Lencho what he had requested, या ये भी चीज़ कि उसने जो रिक्वेस्ट किया था, आग्रह किया था भगवान से, जो पैसा मांगा था वो इनकार भी नहीं कर सकते। उसको लगा कि हमने जो मांगा इनकार नहीं कर सकते, भगवान ऐसा कर ही नहीं सकते, क्योंकि उसने मांगा था हंड्रेड पेसोस, लेकिन उसको मिला कितना, सेवेंटी पेसोस ही मिला, आधा से कुछ ज़्यादा, यानी सेवेंटी पेसोस ही मिला। सो इसलिए वो क्रोधित हो गया। अब देखिए क्या करता है। Immediately Lencho went up to the window, खिड़की के पास गया वहाँ, to ask for paper and ink, फिर से पेपर मांगा, ink on the public writing table. उसके बाद पब्लिक राइटिंग टेबल जो है वहाँ जाके क्या किया, ही स्टार्टेड टू राइट, उसने लिखना शुरू किया फिर से।
With much wrinkling of his brow, अपने भौं को पूरा एकदम रिंकलिंग सिकोड़ते हुए, मतलब गुस्से में लिख रहा है, एकदम क्रोधित होके। Caused by the effort he had to make to express his ideas, जो कि अपने आइडियाज़ को एक्सप्रेस कर रहा था, अपने विचारों को, यानी क्रुद्ध विचारों को। When he finish, जब उसने समाप्त किया, लिखना बंद किया, he went to the window, वो खिड़की के पास गया, to buy a stamp, stamp यानी टिकट जो होता है, which he licked and then affixed to the envelope. उसने क्या किया, उसको चाटा, लिक में चाटना होता है देखिए, उसको चाटा, एंड एफिक्स, एफिक्स में चिपकाना, चिपका दिया, टू द इन्वेलप, इन्वेलप के ऊपर, with a blow of his fist, उसके बाद मुट्ठी से उसको मार के टाइट कर दिया। The moment the letter fell, जिस क्षण लेटर गिरा, into the mail box, the post master, post master जो था, वेंट टू ओपन इट, उसको गया खोलने के लिए पोस्ट मास्टर। इट सैड, उसने लिखा था, देखिए क्या लिखा था उसमें, आगे लेते हैं इसे, क्या कहता है, God of the money that I asked for, कहता है कि पैसा जो मैंने मांगा था, ओनली सेवेंटी पैसोज रिस्ट मी, उसमें से मुझे सेवेंटी पैसोज ही मिले हैं। सेंड मी द रेस्ट, बाकी पैसे भी मुझे भेज दीजिए। Since I need it very much, क्योंकि मुझे इसकी सख्त ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। But don't send it to me, लेकिन इसे आप मेरे पास नहीं भेजिएगा, थ्रू द मेल, यानी कि मेल के जरिए नहीं, पोस्ट ऑफिस के जरिए नहीं, because the post office employees are a bunch of crooks, क्योंकि पोस्ट ऑफिस के जितने भी कर्मचारी हैं वो बेईमानों के समूह हैं। बंच ऑफ क्रूक्स मीन्स बेईमानों के समूह। लेंचो, और अपना पता दे दिया लेंचो। ओके, तो देखिए ये थी हमारी आज की कहानी। आशा है कि ये कहानी आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये कहानी पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इसी तरह के वीडियो जो है इसमें मिलते रहेंगे इस चैनल पर। तो that's all for today, see you tomorrow in the next video. Thanks for watching this video.